मसूर के दामों में लगातार तेजी आती दिखाई दे रही है दरसल कनाड़ा वफारी अपने मसूर एक निर्धारी सीमा से नीचे के दाम पर बेशने को तयार नहीं है जिससे उन्होंने कीमते बढ़ानी शुरू कर दी है भार्तिय बजारों में आयात खटे के साथ ही नए सोदों की पटाल उची बैटने के कारण भार्तिय आयात को द्वारा दाम बढ़ा कर बोले जा रही है दरसल तिहारों की वज़े से भार्तिय बजारों में मसूर की खपत में लगातार भरोतरी हो रही है जिससे मसूर के दाम लगातार बढ़ रहे हैं वहीं बुद्वार को भी मसूर 50 रुपे बढ़कर 6400 रुपे प्रतिकुंचल पर दर्च की गई फ्यापारियों का मानना है कि निकट भविश्य में मसूर के बजारों को कुछ सपोर्ट मिल सकता है और मजूदा सतर से 100-200 रुपे की तेजी देखने को मिल सकती है दरसल देश भर में मसूर की बोनी शुरू होने वाली है और इस सल मसूर के रकमे में 5-7 फिसद की वृद्धी होने की उमीद जताई जा रही है उदर यूपी और एमपी में भी रकमे में सुधार होने की संभावना है लेकिन फिलाल जानकर मान कर चल रहे हैं कि मसूर के दावों में ये तेजी त्युहारी सीजन के चलते बनी रह सकती है जाताई जाताई लेकिन ये रहादा है